नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम मैथ की पहली क्लास शुरू करने जा रहे हैं। तो आज का देखिए जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा Time Distance and Train. और कॉन्सेप्ट देखिए, आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो टॉपिक के पीछे जो कॉन्सेप्ट रहता है वो कभी भी चेंज नहीं होगा। तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आप के लिए ये क्लास महत्वपूर्ण रहेगी। और देखिए इस तरीके से मैं आपको समझाऊंगा कि पूरी वीडियो ख़त्म होने के बाद आप क्वेश्चन खुद से हल करने लग जाएंगे। बिल्कुल सिंपल तरीके से एक एक छोटे से छोटी बात आपको मैं समझाऊंगा। और किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो तो उन सभी के लिए ये क्लास महत्वपूर्ण रहेगी। तो देखिए Time Distance and Train में सबसे पहले हम बात करेंगे। देखिए इसमें जो सबसे पहली मुश्किल जो बच्चों को आती है वो होता है कि आपने जो एसआई यूनिट चेंज करनी होती है, जैसे मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर सेकंड में चेंज करना, वो थोड़ा मुश्किल लगता है आपको। तो देखिए वो बिल्कुल सिंपल तरीका है, रटने की कोई बात नहीं है। तो देखिए आपको पता है चाल का जो फार्मूला होता है, देखिए इसमें सिर्फ जे एक फार्मूला ही यूज़ होगा, चाल इज इक्वल टू दूरी बटे समय, बस जे एक फार्मूला यूज़ होगा। तो देखिए कभी-कभी होता क्या है कि आपको चाल दे रखी होगी, मान लीजिए जैसे मीटर पर कुछ भी चाल दे रखी है, मीटर पर सेकंड में आपको चाल दे रखी है, चाल आपको मीटर पर सेकंड में दे रखी है और समय आपको दे रखा है मान लीजिए घंटे में, समय आपको घंटे में दे रखा है और आपसे दूरी निकालने के लिए कहा जा रहा है। और दूरी जो और जो क्वेश्चन में जो आपको ऑप्शन दे रखे हैं वो आपको दे रखे हैं किलोमीटर में, यानी कि दूरी के जो ऑप्शन दे रखे हैं किलोमीटर में, यानी कि हम दूरी के लिए कौन सी यूनिट यूज़ कर रहे हैं, बड़ी, मीटर नहीं यूज़ करें, दूरी की बड़ी यूनिट हम यूज़ कर रहे हैं, समय की भी हम बड़ी यूनिट यूज़ कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमें चाल जो मीटर पर सेकंड में दे रखी है उसकी यूनिट भी हमें बड़ी करनी पड़ेगी, यानी कि किलोमीटर पर सेकंड में हमें, सॉरी किलोमीटर पर घंटे में हमें चेंज करनी पड़ेगी। तो देखिए बहुत सिंपल है, चाल हमें दे रखी है मीटर पर सेकंड में, हमने इसे चे-, हमने मीटर को करना है किलोमीटर में चेंज, सेकंड को करना हमने घंटे में चेंज। तो देखिए अब कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं है। तो मीटर को मैं किलोमीटर में कैसे चेंज कर सकता हूँ, एक मीटर में कितने किलोमीटर होंगे? देखिए एक हज़ार मीटर किसके बराबर होते हैं, एक किलोमीटर के बराबर। हमने कितने मीटर को किलोमीटर में बदलना है, एक मीटर को। तो एक मीटर कितने किलोमीटर के बराबर होगा, एक बटे हज़ार किलोमीटर के बराबर। यानी कि मैं मीटर की जगह क्या लिख सकता हूँ, एक बटे हज़ार किलोमीटर। सेकंड को बदलना है मैंने घंटे में, सेकंड को बदलना है मैंने घंटे में। तो आपको पता कि छत्तीस सौ सेकंड, देखिए एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और एक मिनट में होते हैं साठ सेकंड। तो साठ मिनट में कितने सेकंड हो गए, साठ गुना साठ यानी कि छत्तीस सौ सेकंड। तो छत्तीस सौ सेकंड का एक घंटा होता है और एक सेकंड हमने चेंज करना तो एक सेकंड में कितने हो गए, हो जाएंगे एक बटे छत्तीस सौ घंटे। तो एक सेकंड की जगह मैं नीचे लिख दूंगा एक बटे छत्तीस सौ घंटे। तो देखिए जे बटे का बटा तो नीचे आ जाएगा, यानी कि हज़ार आ जाएंगे नीचे, छत्तीस सौ चले जाएंगे ऊपर।
अब दो से दो जीरो कट गई, देखिए दो से चला जाएगा पाँच, यानी कि अठारह बटे पाँच। तो देखिए यूनिट जो थी हम वैसे लिखेंगे, ऊपर किलोमीटर थे नीचे थे घंटे, तो अठारह बटे पाँच किलोमीटर बटे घंटे मतलब क्या हो जाता है कि किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि मीटर पर सेकंड को मैंने जब किलोमीटर पर घंटे में चेंज किया तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड, एक मीटर पर सेकंड कितने घंटे के बराबर होता है, कितने घंटे या सॉरी कितने किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर होता है, तो अठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर होता है। तो आपको देखिए कोई भी जब आपको करवाता है तो आपको जे कोई भी ऐसे सोल्व करके नहीं बताएगा, आपको सीधा ऐसे कहा जाता है कि जब आपको मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना होगा तो आप अठारह बटे पाँच से गुणा कर दीजिए, और जब किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड में बदलना हो तो पाँच बटे अठारह से गुणा कर दीजिए। लेकिन हम अठारह बटे पाँच और पाँच बटे अठारह से गुणा करते क्यों हैं, तो अब आपको ये पता चल चुका होगा। अब देखिए जब ऐसा होता है तो आप खुद से भी ये निकाल सकते हैं, अगर आप भूल भी जाएं तो आपको पता कि मीटर को मैंने किलोमीटर में बदलना, सेकंड को घंटे, तो मैं कैसे करूंगा। तो ऐसा नहीं है अगर आपने रट्टा मारा होगा, सीधा ऐसे ही याद किया होगा कि अठारह बटे पाँच या पाँच बटे अठारह, तो आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं। अठारह बटे पाँच की जगह आप पाँच बटे अठारह से भी गुणा कर सकते हैं। तो यानी कि एक मीटर पर सेकंड कितने घंटे के बराबर, कितने किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर होता है, तो अठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर होता है। तो देखिए एक मीटर पर सेकंड किसके बराबर हुआ, अठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर। अब देखिए हम इसे क्वेश्चन में यूज़ कैसे करेंगे। अब मान लीजिए हम एक छोटा सा क्वेश्चन लिखते हैं सिंपल सा। आपको देखिए चाल दे रखी है, मान लीजिए देख लेते हैं कोई क्वेश्चन ही देख लेते हैं फिर ऐसे। चाल देखिए आपको दे रखी है 36 किलोमीटर प्रति घंटे में। हमने देखिए मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो पहले मीटर पर सेकंड ही लेकर चलते हैं। तो एक मिनट, तो 36 मीटर पर सेकंड दे रखा मान लीजिए मीटर पर सेकंड, ठीक। छत्तीस का तीस ले लेते हैं क्योंकि फिर पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, ठीक। तीस दे रखा है। अब देखिए क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट ऐसी है कि हमें मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज करना पड़ेगा, यानी कि चाल को हमें किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, तो चाल को मैं बदलूंगा किलोमीटर प्रति घंटे, तो मैं क्या करूंगा, तीस को किससे गुणा कर दूंगा, अठारह बटे पाँच से। देखिए आपको क्यों किया, आपको अब पता चल चुका कि एक मीटर पर सेकंड में होते हैं अठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। हमें दे रखे हैं तीस मीटर पर सेकंड, तो तीस मीटर पर सेकंड में कितने होंगे, तीस गुणा, यानी कि तीस गुणा अठारह बटे पाँच होंगे, तो कितने होंगे, पाँच, तो इतना जाएगा, ठीक, किलोमीटर प्रति घंटे। तो इस तरीके से आप चेंज करेंगे। अब हम करेंगे किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड में चेंज।
तो बिल्कुल सेम प्रोसेस रहेगा। अब हम क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे, यानी कि अब हम किलोमीटर प्रति घंटे को जब मीटर पर सेकंड से में कन्वर्ट करेंगे तब हम गुणा करेंगे पाँच बटे अठारह से। अब आपको पता चल जाएगा कि ये पाँच बटे अठारह कैसे आएगा। तो अब मैं पूरा जो आपको नहीं समझाऊंगा, पता आपको पाँच बटे अठारह कैसे आएगा। मीटर, अब अब आपने मीटर किलोमीटर को मीटर में बदलना तो एक किलोमीटर में होते हैं हज़ार मीटर, तो आप ऊपर हज़ार लिख देंगे। एक घंटे में तो छत्तीस सौ सेकंड, तो आप नीचे छत्तीस सौ लिख देंगे, नीचे सेकंड तो दो से दो जीरो, तो देखिए अठारह पाँच बटे अठारह आ जाएगा। तो एक किलोमीटर प्रति घंटे पाँच बटे अठारह होते हैं। मान लीजिए आपको चाल दे रखी है छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, आपने इसे बदलना है मीटर पर सेकंड में। आपको पता कि एक किलोमीटर प्रति घंटे में होते हैं पाँच बटे अठारह मीटर पर सेकंड, तो छत्तीस में कितने होंगे, तो छत्तीस गुणा पाँच बटे अठारह कर देंगे आप। तो इसलिए हम करते हैं कि पाँच बटे अठारह से गुणा करेंगे या अठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे। आई होप आपको जो समझ आ चुका होगा। तो अब हम कुछ सिंपल सिंपल से पहले क्वेश्चन शुरुआत करते हैं। देखिए पहले हम एक ट्रेन लेकर चलेंगे, यानी कि एक ट्रेन से जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उस कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, उसके बाद हम आएंगे फिर दो ट्रेनों पर, हर तरह के क्वेश्चन सोल्व करेंगे। आप भी देखिए जब जब पूरी वीडियो खत्म हो जाएगी तो एक ट्रेन वाले जितने भी क्वेश्चन होते हैं आप जहाँ से सोल्व कीजिए, जो भी पिछले एग्जामों में आए हुए होंगे वो आप सोल्व कीजिए। कोई क्वेश्चन नहीं समझ आएगा तो कमेंट सेक्शन में वो क्वेश्चन लिख दीजिएगा, आपको अगली वीडियो में उसका आंसर मिल जाएगा। तो वैसे आप खुद ही करने लग जाएंगे, क्योंकि एक ट्रेन में जो मुश्किल रहता है वो यही रहता है कि यूनिट को कैसे चेंज करना, चेंज करेंगे, बाकी कुछ भी नहीं है। तो देखिए जो क्वेश्चन मैं आपको समझा देता हूँ कि एक ट्रेन है जिसकी चाल छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है और उस ट्रेन की जो लंबाई है वो सौ मीटर है। वो ट्रेन कोई खंबा है या टेलीग्राम पोस्ट यानी कि कोई खंबा है, उसे पार करने में कितना समय लेगी और वो समय आपने निकालना है सेकंड में। समय निकालना सेकंड में, यानी कि समय की कौन सी यूनिट हम यूज़ कर रहे हैं, छोटी तो यानी कि बाकी जितनी भी यूनिट है चाल की होगी, दूरी की, वो भी हम छोटी यूनिट लेंगे, तभी छोटी यूनिट लेंगे तभी सेकंड में हमारा आंसर निकल कर आएगा। तो देखिए आपको पता आपने निकालना समय, आपको पता है एक ही फार्मूला इसमें यूज होता है, चाल इज इक्वल टू दूरी बटे समय। हमने निकालना समय, यानी कि समय को इस तरफ ले जाएंगे तो समय इज इक्वल टू हो जाएगा दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। तो देखिए दूरी चाल तो आपको पता है छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है, समय तभी निकलेगा दूरी भी पता हो, तो दूरी कितनी होगी। दूरी की जगह देखिए मैं लिखूंगा सौ मीटर। मैं क्यों लिखूंगा सौ मीटर, तो देखिए आपको क्वेश्चन थोड़ा समझा देता हूँ। अब हम एक ट्रेन की बात कर रहे हैं तो एक ट्रेन लेकर ही चलते हैं। तो देखिए कहा जे गया कि ट्रेन इस खंभे को पार करने में कितना समय लेगी, तो इस खंभे को पार करने में जितनी दूरी लेगी वही हम लिखेंगे दूरी की जगह। इस खंभे को पार करने के लिए वो जिस चाल से जा रही है वही हम चाल यूज़ करेंगे, उससे पहले वो जितनी मर्जी चाल से आ रही हो आगे, इस खंभे को पार करने के लिए वो जो चाल यूज़ कर रही है वो छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो वही चाल हम यूज़ करेंगे। तो हम ये देखेंगे इस खंभे को पार करने में वो दूरी कितनी तय कर रही है, चाल तो हमें दे रखी है। तो दूरी देखिए ट्रेन जहाँ से आई, ये ट्रेन का पहला डब्बा बिल्कुल इसके सामने है, अब ये ट्रेन आगे जा रही है, अब मान लीजिए ये ट्रेन का लास्ट डब्बा है, यानी कि अब जैसे पार कर रही है, तो ट्रेन आगे कितनी जा चुकी होगी, यानी कितनी आगे दूरी तय कर चुकी होगी, जितनी ट्रेन की खुद की लंबाई है, ठीक है, जितनी ट्रेन की खुद की लंबाई, तो खुद की कितने 100 मीटर, यानी कि इस खंबे को पार करने के लिए ट्रेन ने दूरी कितनी तय की, 100 मीटर ही। तो 100 मीटर हम दूरी इसलिए यहाँ पर लेंगे, तो दूरी की जगह मैं 100 मीटर लिख दूंगा। चाल दे रखी है 36 किलोमीटर प्रति घंटा, तो प्रति घंटे का मतलब होता है कि घंटा नीचे आएगा, यानी कि भाग हो रहा तो जे चला जाएगा, घंटे ऊपर चले जाएगा। देखिए मैं आपको किस तरीके से समझा रहा हूँ, बिल्कुल एक एक चीज़ समझा रहा हूँ। वैसे आप तो सीधा करेंगे, जब आप खुद से करेंगे तो मैं बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर चल रहा हूँ, जिनको ये चीज़ें भी अभी तक नहीं पता है। तो 36 किलोमीटर बटे का बटा ऊपर चला गया घंटे। वैसे आपको मैंने बता दी कि आप सीधा पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे, 36 को पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे। तो आपको मैं एक और तरीका बता दूं, देखिए हमारा आंसर आना चाहिए सेकंड, तो इसमें तो सेकंड एक मीटर है, घंटे है, किलोमीटर, सेकंड तो कोई आ ही नहीं रहा। हमारा आंसर सिर्फ सेकंड में आना चाहिए, यानी कि सिर्फ कट कटाकर सेकंड बचना चाहिए। तो सेकंड तो हमें देखने को कोई मिल ही नहीं रहा, यानी कि मीटर या किलोमीटर भी कटना चाहिए और घंटे की जगह सेकंड होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, 100 मीटर को वैसे लिख दूंगा, 36 किलोमीटर को मैं बदलूंगा मीटर में। तो 36 किलोमीटर में कितने मीटर होंगे, 36,000 मीटर। तो आपको पता है एक किलोमीटर में 1000 मीटर, तो 36 किलोमीटर में 36,000 मीटर। ऊपर घंटे हैं तो एक घंटे में कितने सेकंड है, 3600 सेकंड। अब देखिए मीटर से मीटर, आपको पता यूनिट से यूनिट भी कटेगी, मीटर से मीटर कट गया, दो ज़ीरो दो ज़ीरो और एक जीरो जहाँ से मैंने काट दी, 36 से 36 भी कट गया, तो मेरे पास आंसर आ गया 10 सेकंड। देखिए सिर्फ बचा क्या सेकंड, 10 सेकंड। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि 36 किलोमीटर प्रति घंटे को आपने बदलना है मीटर पर सेकंड में, तो 36 को आप गुणा कर देंगे पाँच बटे अठारह से, अठारह दूना छत्तीस, दस मीटर पर सेकंड। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को करेंगे। देखिए एक ट्रेन वाले में और क्या कॉन्सेप्ट यूज़ होता है, देखिए ये तो हमने यूज़ किया कि एक खंबा था सीधा, तो खंबे की खुद की कोई लंबाई तो नहीं होती, उसकी हाइट होती है। यानी कि खंबा जब भी कोई वर्ड ऐसा आपको कोई ऑब्स्टेकल ऐसा दे रखा होगा कि जिसकी सिर्फ हाइट हो, खुद की लेंथ ना हो, तब रेलगाड़ी उसे पार करने के लिए जितनी दूरी तय करेगी वो रेलगाड़ी की खुद की लंबाई के बराबर होगी। यानी कि ऐसी कोई भी चीज़, चाहे वो खंबा दे रखा हो, चाहे कोई आदमी दे रखा हो, कुछ भी ऐसा चीज़ दे रखा हो जिसकी सिर्फ हाइट हो लेकिन खुद की लंबाई ना हो। लेकिन अगर कोई ऐसी चीज़ दे रखी जिसकी खुद की लंबाई भी हो, मान लीजिए कोई ब्रिज दे रखा, ऐसा अब क्वेश्चन मैं थोड़ा चेंज करता हूँ, कोई पुल है, पुल की खुद की लंबाई है 100 मीटर। क्वेश्चन फिर से वही सेम है कि रेलगाड़ी इस पुल को पार करने में कितना समय लेगी, ठीक है, रेलगाड़ी की खुद की लंबाई भी 100 मीटर है। अब आपको पता पुल की खुद की भी लंबाई है। अब देखिए वही, देखिए कुछ रट्टा नहीं मारना, बस आप दिमाग में सोचिए कि रेलगाड़ी जब उसे पार करी तो कितनी कुल दूरी तय करेगी। तो देखिए पुल को पार करना कहाँ से शुरू करेगी, जहाँ से पुल स्टार्ट होता है। तो जहाँ से पुल स्टार्ट है, रेलगाड़ी मान लीजिए इधर से आ रही है, जहाँ से रेलगाड़ी अब शुरू हो गई, यानी कि जहाँ से इसने पार करना इसे शुरू कर दिया, अब रेलगाड़ी जा रही है, जा रही है, जा रही है, जहाँ तक पहुंची अभी रेलगाड़ी, लेकिन पुल को पार नहीं किया। पुल को पार करने का मतलब जब रेलगाड़ी पूरी उसे क्रॉस कर जाएगी, यानी कि लास्ट डिब्बा भी उसे क्रॉस कर जाएगा। अब रेलगाड़ी इस तरफ से आ रही है तो पूरी क्रॉस तब करेगी जब लास्ट डिब्बा इस टिप को पार कर जाएगा। तो रेलगाड़ी आप देखिए इतना आगे जा चुकी है।
अब जो लास्ट डिब्बा बिल्कुल पुल की जो लास्ट एंड है उसके सामने है, तो जाने कि अब देखिए कुल दूरी कितनी ट्रेन ने तय कर ली। तो ट्रेन आगे, पहले मुझे बताइए ट्रेन इससे आगे कितना जा चुकी होगी, जितनी उसकी खुद की लंबाई है। तो हम दूरी काउंट कहाँ से करेंगे, जब उसने पुल को स्टार्ट पार करना शुरू किया। तो पुल तो जहाँ से शुरू हुआ, जहाँ से स्टार्ट करना शुरू किया उसने पार करना, तो 100 मीटर तो जे उसने पहले कवर किया होगा, ठीक है। जब 100 मीटर तो जे कवर कर लिया, अब इस एंड को पार करने में 100 मीटर अपनी दूरी जितनी उसकी खुद की लंबाई उतना भी आगे जा चुकी होगी, यानी कि कोई भी ऐसे, तो अब कुल दूरी उसने कितनी तय की, 100 मीटर जे वाले पुल की 100 मीटर खुद की, यानी कि 200 मीटर कुल उसने दूरी तय की। यानी कि मेरा कहने का मतलब जो है, अब कोई भी ऐसी चीज़, ऐसा ऑब्स्टेकल जिसकी खुद की लंबाई भी हो, खुद की लंबाई भी हो, तब अगर आपसे पूछा जाए कि रेलगाड़ी उसे पार करने में कितना समय लेगी, तो समय के लिए आपको पता दूरी बटे चाल फार्मूला होगा। तो दूरी हम क्या लेंगे, तो दूरी हम लेंगे जो भी आपको ऑब्स्टेकल दे रखा उसकी जितनी दूरी है, यानी उसकी जितनी लंबाई है प्लस जितनी रेलगाड़ी की खुद की लंबाई है, वो हम प्लस कर देंगे, वो हम दूरी की जगह ऐड कर कर लिखेंगे। लेकिन जब कोई ऐसी चीज़ दे रखी होगी जिसकी सिर्फ हाइट हो, तब रेलगाड़ी की जितनी खुद की लंबाई है उतनी ही हम दूरी यूज़ करेंगे। तो देखिए एक रेलगाड़ी के सारा कॉन्सेप्ट अब आप हर तरह का क्वेश्चन आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें से दो तीन चीज़ें ही होती हैं कि आप किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड में कैसे बदलेंगे, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर में जब, और दूसरा इसमें जो मुश्किल होती है वो यही होती है कि जो ऐसे क्वेश्चन आता है जब कि एक खंबे को पार कर रही है, एक आदमी को पार कर रही है, या किसी पुल को पार कर रही है, या किसी रेलवे स्टेशन को पार कर रही है, बस ये ही इसमें कॉन्सेप्ट। तो एक रेलगाड़ी से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हो हर तरह का क्वेश्चन अब आप कर सकते हैं। आप इस करने की कोशिश जरूर कीजिएगा। हर क्वेश्चन आप अगर आप कॉन्सेप्ट समझोगे हर क्वेश्चन आपसे निकलेगा एक रेल एक रेलगाड़ी का। तो देखिए अब कुछ भी दे रखा हो, चाहे रेलवे स्टेशन दे रखा हो, यानी कि कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट आपको दे रखा हो जिसकी खुद की लंबाई भी दे रखी हो प्लस रेलगाड़ी की दे रखी हो या नहीं दे रखी हो, अगर रेलगाड़ी की दे रखी है तो यानी कि क्वेश्चन के हिसाब से, यानी कि दूरी आप यूज़ करेंगे वो रेलगाड़ी की दूर लंबाई प्लस जो भी आपको चाहे रेलवे स्टेशन दे रखा है, यानी कि कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट जिसकी खुद की लंबाई भी दे रखी है वो उसमें आप ऐड कर देंगे रेलगाड़ी की लंबाई में, फिर आप दूरी की जगह वो वाला संख्या आप यूज़ करेंगे। बाकी आपको मैंने सब बता दिया है। तो देखिए आज की वीडियो में इतना ही करेंगे। एक रेलगाड़ी से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे अब आप वो सारे अब आप कर सकते हैं। आप कोई भी अगर आपको क्वेश्चन एक रेलगाड़ी से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं समझ आता तो पूरा क्वेश्चन आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। कल भी time distance and Train ही करेंगे हम, तो उसमें आपको समझा दिया जाएगा। और साथ में देखिए हम साइंस की क्लासेस भी शुरू कर, कर देते हैं। पूरी कोशिश करूंगा कि एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस आपके अलग अलग सब्जेक्ट के मैं लेकर आ सकूं। तो आ, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। अगर आपको मेरी थोड़ी स्पीड ज़्यादा लग रही है तो आज पहला दिन है, कल से मैं फिर कोशिश करूँगा आपको बिल्कुल आराम आराम से समझाने की। आपके पास वैसे ऑप्शन होता है कि आप स्पीड कम कर सकते हैं सेटिंग में जाकर।
तो आज की वीडियो में इतना ही। आपको I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और क्वेश्चन जरूर कीजिएगा। प्रैक्टिस से ही आप, आपकी स्पीड बढ़ेगी, प्रैक्टिस से ही आप क्वेश्चन को, ऐसा नहीं कि आप बस आपने ये देख लिया बस हाँ क्वेश्चन आ गए, तो क्वेश्चन आपको सोल्व करने ही पड़ेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल time distance and Train की दूसरी क्लास। कल हम करेंगे दो रेलगाड़ियों से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं।